नमस्कारा मेरा नाम है डॉक्टर पूरी धावन और आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ की पैरलेसिस कैसे होता है पैरलेसिस दिखता तो हाथ पैर करो गया कि हमारे हाथ नहीं चल रहे पैर नहीं चल रहे हमें सोचने की शक्ती देता है हमारे हाथ पैर को चलने की ताकत देता है तो अगर किसी भी कारण से इस ब्रेन को कुछ हो जाए तो नुकसान कहां होता है कि हमारे हाथ पैर की चलने की शमता चली जाती है तो आज हम इसी को समझने कोशिश करेंगे, थोड़ा से गेरा ही में होते रहेंगे इस brain के अंदर कि किस तरह से brain को नुकसान पोचता है, कितने टाइप के paralysis होते हैं और कैसे उनसे हम निकल सकते हैं अब हम यह जानते हैं कि paralysis के अंदर हमारे brain को नुकसान हुआ, अब यह नुकसान किस प्रकास से हो रहा है, किस वज़ा से हो रहा है उसको जानना भी जिरूरी है, तो जो paralysis के अंदर major कारण होता है, वो होता है brain stroke, और brain stroke की भी दो टाइप होती है, पहला होता है is stomach brain stroke, यानि अब जो आपके brain की हिस्से को oxygen नहीं मिलेगी, तो कुछ ही मिंटों के अंदर वो इस्सा मर जाता है, और वो काम करना कर देता है, बंद, अजब उसने काम करना कर दिया बंद, तो नुकसान कहा होता है, हमारे हाथ पेर में, कि जो हिस्सा हमारे हाथ पेर को चला रहा था, टाइप होता है, वो है hemorrhagic, यानि नस का फट जाना, मालो कि आप बीपी हाई है, बीपी हाई होनी की वज़े से blood बहुत pressure से आ रहा है, और ये जिसे हमारे नाक से नकसीर आ जाती है, खून भार आ जाता है, नाक के अंदर जो छोड़ी वैसल से फट जाती है, उसी तरह से अगर हम ये ही वैसल, हमारे नाक में ना फट कर, हमारे brain में फट जाती है, तो दिमां के अंदर खून फैल जाता है, अब खून के फैलने से दिमां के आसपास की जो हिस्से हैं, उनको नुकसान पहुचता है, और वही होता है, जो कि हमें isstemic brain stroke में देखने को मिला, कि patient की हा और नुकसान पहुचाता है, अब मैं आपके सामने स्कीन पर एक इमेज लेकर आए हूँ, अगर आप ध्यान से इसमें देखें, तो अगर आपके left side में clot या brain hemorrhage होता है, तो आपके right side का body का part affected होता है, इसी तरह से अगर आपके right brain में किसी type का नुकसान होगा, तो left side of body हम अगर हम समझनी कोशिश करें, तो दिमाग का एक हिस्सा left side वाला हिस्सा right को handle करता है, और right वाला हिस्सा left को करता है, तो अगर आपके पास आपके brain की MRI की report है, तो उसे निकालो, और उस पे खुद बाख खुद जज करो कि clot कहा या था, left side of brain में आया था, और कौन सा हिस्सा ह हमारा paralyzed हुआ, right head का, तो ये बताता है कि हमारे brain किस तरह से काम करता है, अब ये जो clot है, hemorrhage है, ये हमारे दिमा की किस हिस्से पे आया है, उस पे depend करता है कि हमारी क्या क्या हमें नुकसान होगा, कुछ patient के अंदर चलने में बहुत दिक्कत होती है, कि वो balance नहीं बना पाते कुछ patient के अंदर हमारी जो सोचने समझने की शक्ती होती वो चली जाती है, कुछ patient के अंदर बहुत गुसा भर जाता है, पचकाना पना आ जाता है, तो ये सारी चीज़े depend करती है कि brain के किस हिस्से को नुकसान पोचा है, अब आपके screen पे एक brain की image है, जिसमें हमें ये देख को मिल रहा है कि हमारा दिमाग बहुत छोड़ी हिस्सों में बटा हुआ होता है, और हर हिस्सा एक particular काम कर रहा होता है, कोई हमें सोचने समझने की शक्ती दे रहा होता है, कोई हिस्सा हमारी हाथ को चलानी की शमता दे रहा होता है, बोलनी की शमता दे रहा होता है, देखनी की शमता दे रहा होता है तो दिमागे अलग-अलग इससे अलग-अलग काम करते हैं इससे असान चब्द हों समझने की कोशिश करेंगे तो जैसे बड़ी कमपणी में छोटे-चोटे डिपार्टमेंट बने वे होते हैं कोई मार्केटिंग देख रहा है कोई अकाउंट्स करता है कि एक pale aleysis patient के अंदर किस त्याब के symptom सिंप्डम देखने को मिलेंगे कुछ patient के अलग-अलग-अलग इसलिए आता है क्योंकि उनके अंदर parietal region के अंदर नुक्सान हुआ frontal region के अंदर नुक्सान हुआ है क्योंकि frontal region हमें judgment करने की help करता है अच्छा क्या है, बूरा क्या है, सही है, गलत क्या है, यह हमें हमारा brain का frontal lobe देता है, तो अगर frontal lobe में किसी टाइप की दिक्कत आएगी, तो patient के अंदर में बचकानपन देखने को मिल जाता है, हमारे brain के अंदर एक छोटा सा area होता है, जिसे हम कहते हैं, broadcast area, यह क्या करता है, यह हमें speech देता है, बोलनी की ताकत देता है, हमारी mass patient को, आवायस की mass patient को control करता है, तो अगर उसमें किसी type की दुक्सान होगा, तो क्या होगा, patient की बोलनी की शमता चली जाएगी, इसी तरह से हमारा occipital lobe है, वो हमें sense करवाता है, judgment करने में help करता है, कि जैसे अगर आप brain stroke patient के देखने को मिलते हैं, तो यह तो रहा कि किस तरह से paralysis देखने को मिलता है, किस वज़ा से वो होता है, अब सवाल ही उटा गिया, कि किसी को paralysis हो गया है, तो उसके अंदर recovery कैसे लेकर आई जाए, क्योंकि बहुत जादा जुरूरी हो जाता है, अब हमें brain का ही treatment करना है, अगर एक paralysis का पेशन, exercise करता है, और ब्रेन को कहीं छोड़ देता है, तो एक सबसे बड़ी दिक्कत हमें देखने को क्या मिलती है, कि पहले 6 मिने में improvement आती है, इसलिए इसलिए की exercise कर रहे है, इसलिए क्योंकि ब्रेन के नंतर जो भी नुकसान हुआ होता है, वो auto heal होता है, अगर में कोई कट लंचा है, तो क्या होता है, शेरिर अपने जखन को भड़ता है, इसलिए जब ब्रेन के नुकसान होता है, तो ब्रेन पेले 6 मेने में इसलिए कोशिश करता है, और इसको हम कहते है निरो प्लासिसिटी, जैसे अगर मारे स्किन पे लागा तो हम इसलिंग क प्लासिसिटी, यह जो निरो प्लासिसिटी है, इसके अंदर हमारे ब्रेंग के अंदर ड्वलेप्मेंट बारा से शुरू होती है, इसी वज़ा से पहले 6 मेने के अंदर ही पेशेंट में काफ एछी रिकवरी देखने को मिल जाती है, जो पेशेंट चल नहीं पा रहा था, खिल नहीं पा रहा था, वो धीरे धीरे इंप्लासिसिटी बंध हो जाती है, दिक्कत शुरू होती है, इन 6 मेनों के बाद, अगर पेशेंट में पूरी रिकवरी नहीं आपाती, और निरो प्लासिसिटी बंध हो जाती है, तो पेशेंट चाहिए जितनी मर्जी एक्सराइस जितनी मर्जी फिजिए ठरपिक कर वाले, जो मर्जी ट्रीटमू लेले, पेशेंट में इंप्लूमेंट नहीं आपी, क्यों? क्योंकि निरो प्लासिसिटी बंध हो चुकी है, तो अगर किसी पैलेसिट पेशेंट जिसको छी मेने से जाला टाइम हो चुका है, उसकी अंदर पोरा होता है, दुबारा से निरो प्लासिसिटी के हेल्प से, दिक्कत इसमें एक और होती है, यह दिमाग का हिस्सा नया होता है, क्योंकि पैला वाला तो मर गया, अब जो नया हिस्सा बन रहा है, इसको हमें जिखाना भी पड़ता है, तो अगर हम जो काम इस टाइम में कर करवाएंगे तो स्मेंग में होगा, तो हमें एक्सराइस को बहुत केरफुली सिलेक्ट करना पड़ता है, जिसमें पेशेंट अपनी इंप्रूमेंट लेता चला जा और फाइनली वो पहले जैसा हो सगे, तो इसलिए हम एक्सराइस पे ध्यान देते हैं, इसी वज़ा से आ आप अगर आप हमें देखने हैं, तीन ऐसी चीज़ें जिसमें ध्यान देना है, पारा है निरो प्लासिसेटि को ओन करना, दूसरा है सही एक्सराइस का सेलेक्शन करना, और तीसरा है डाइट, जब यह तीनों चीज़े एक पेशेंट को मिलती है, तो पेशेंट के अंदर रिकवरी नहीं आ रही होती, वो suddenly शुरू हो जाती है, जो रुकावण आई भी थी, वो खतम हो जाती है, पेशन में रिकवरी आने से, उसके हाथ पर की द्वारा से काम केने के शम्ता वापिस आनी शुरू हो जाती है, तो अगर एक पैलेसिस का पेशन ठीक होना चाहता है, त क्योंकि अगर हम पैलेसिस पेशन की बारे में बात करें, जो भी टीटमेट पैलेसिस पेशन को दिया जाता है, चाहे वो मेडिसिन होती है, तो उसमें बीप की होगी, कॉलेस्टोल की होगी, ताकित की मेडिसिन होगी, बट कोई भी मेडिसिन ऐसी नहीं होती, जो पेशन की treatment को समझो जो हम सब कुछ सही तरीके से करेंगे तो पहले मेनी में ही हमें changes जो हम चाहते हैं वो आने शुरू हो जाएंगे तो मैं उम्मीद करते हूं इस वीडियो से काफी कुछ सीख गए होंगे कि औरी आसे क्यों होता है किश वजह से होता है किस तरह से पारलैसिस के अंदर सुधाय लाया जाता है। फरीवी आपके माइड में कोई भी डौट हो कुछ भी पूछना चाहते हो तो नीचि डीवे नंबर को कॉल कर श्रीय अच्कatus दॉक्तर से आप फ्री अफकॉस बात कर सकते हैं, आप अपोइंट में लेके मुझसे भी आकर मिल सकते हैं, और मैं आप चाहता हूं कि आप हमारी कुछ पेशेंट से भी मिलें जिनों ने पैरलेसिस को हराया है, नमस्त्रा मेरा नाप है डॉक्टर पूरुदरवन और आज मैं आपको मिलवाना चाहता हूं एक पैरलेसिस पेशेंट जिनकी इच है 63, 63 की इच के अंदर पैरलेसिस को हराना असान काम नहीं होता, तो चलते हैं पेशेंट के पास और उनसे जानते हैं कि उन्होंने इसको कैसे सहा और कैसे इसको देखा, तो शर्मा जी यह आपको हुआ में 2016 है, तब उससे रिकवर पूरे हो गे थे? उसके अब पूरा रिकवर नहीं हो पाया, लेकिन ये 2019 आते हैं मुझे दुबारे फिर आटेक होगा बरेंसु का, और ये राइट साइड का हुआ पहले भी राइट को हुआ था, आप दुबारे भी राइट को हुआ था, आप मेने मेरे को बहुत इंपूर्मेंट है, तो ये जब आपको हुआ था, तो आपने कहां से इलाज करवाया था? जब मुझे ये, जब हुआ है, पहले पहले टाइम भी मैने एसकोट कोटिस में करवाया, इलाज कराया, दाक्टर ने मुझे कहा भी मेरे को, हैलो पाथिका जो अब आप इसके बाद देशी ट्रिस्टिमेंट कराओ, आरियोवेद के हाँ, डाक्टर ने कहा, कि आरियोवेद का ट्रिस्टिमेंट कराओ, उससे साइज आपको बहुत अराम मिलेगा, तो मैंने आरियोवेद में भी इलाज कराया, अब सेकंड बार टाइम हुआ मुझे, त तो मुझे डाक्टर, डाक्टर साब जो संजीविनी इन से मुलाकात हुई, तो इन्होंने एक महिना होगया मुझे दवाई खाते-खाते, जिससे मुझे बहुत अराम है, और मैं आज दूबारे से एक महिनी दवाई फिर दूबारे लेने आया हूँ, तो इससे मेरे को लग जब 2019 में हुआ तो इक ही जगह पे दुबारा स्टॉक पढ़ने की वज़े से, दुबारे सिरुषान होने की वज़े से, शर्मा जी को जो चलने में दिखकर आने लगी थी, कि चल नी पाते थे, पैर नी उठा पाते थे, तो जब हमने इनको मैडिसिन दी थी तो किसी वह हा नीरो प्रासिसिटी के अंदर हम क्या करते हैं कि हम ब्रें को दुबारा से अपने अंदर रिकास करने की शमता देते हैं, वो दिन याद को ज़िए पो हुआ था, तो जन आपका हाथ नी चल रहा था, पैर नी चल रहा था, मगर अगले शे मेने के अंदर हाथ भी चलने लग आपका एक जख्खम हुआ, तो कुछ टैम में वो भरेगा, अगर वो टैम से नहीं भर पाया तो नासूर बन जाता है, ऐसा ही कुछ आपके ब्रें के साथ होता है, जब दिमाग में चोट लगी, पहले छे मेरे में भढ़ गया, अब चलन लगे, हाथ चलन लगया, खीक है, तो वहाँ पर दिक्कत हो जाती है, तो वहाँ पर हमें दुवारा से दिमाग के अंदर विकास करवाना बढ़ता है, जब वो डेलेपेंट स्टार्ट होती है, तो आपके अंदर चेंजी सानी शिरू हो जाते है, वह आपने देखा, अब आपने की पहले वाली वीडियो की कुछ कहला चाहोगे उन्तों, एसा अधाक साब के इलाज एक वहना होगा मुझे, इंजेक्शिन भी दिये हैं कुछ और दवाईयां भी दिये हैं, मुझे फिलिंग ही हो रही है कि मैं जल्दी रिक भी आपके और कर लूँगा और जल्दी से मैं ठीक भी हो जाओंगा एक का दूब मुझे अराव लूब हो जाओंगा ठीक भी हो हो जाग मुझे प इंजे 25, 00, 22, 00, 22, 00, 22, 00, 23, 00 and 75, 00, 22, 00, 23, 00, 27, 00, 22, 00, 23, 00, 24, 00, 24, 00, 24, 00 25, 00, 25, 00, Sí트, 00, 25, 00, 25, 00, 26, 00, 25, 00, 26, 00. 26 aIP-D 60, 00, 27, 00, 28, 00 अब आपने देखा कि किस सरा से पालाइसिस को सेफ तरीके से टीटमेंट करका हराया जा सकता है अब इसी के साथ आप सिवसे में चलने की आगा चाहूंगा मेलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए तन्यवाद